तो जैसा मैंने इसमें कहा कि जो मिरर इमेज होती है, दर्पण में जो दिखती है, वो एक्चुअल में उल्टी बनती है, ये हम जानते हैं। पर उल्टे का मतलब ये नहीं कि डाउन अप और अप डाउन हो जाएगा। मैंने अगर छः बजे हैं तो मिरर में भी छः ही दिखेंगे, ऐसे ऊपर नीचे नहीं होती हैं सुइयाँ। जैसे यह घंटे वाली सुई है और ये मिनट वाली सुई है, तो इनकी पोजीशन चेंज नहीं होने वाली है। डाउन और अप नहीं होती मिरर में। मिरर में क्या होता है, जैसे मान लो अगर मैं मिरर के सामने खड़ा हो जाऊँ तो क्या मेरा सर ऊपर को और सॉरी सर नीचे पैर ऊपर हो जाएगा? ऐसा तो नहीं है। हाँ, चेंज होगा। जो मेरा लेफ्ट हैंड है मिरर में वो राइट में दिखेगा, और जो राइट हैंड है मिरर में वो लेफ्ट। तो मीन्स लेफ्ट राइट क्या होते हैं, चेंज होते हैं। ये मैंने कहा था। तो फिर मैंने एग्जाम्पल आपको ये दिया, उसके बाद एग्जाम्पल मैंने इसके बाद आपको ये दिया था कि जैसे सपोज क्या बचा है टाइम, तीन बजे हैं, राइट। लेफ्ट वाली चीज़ें राइट में दिखेंगी और राइट वाली लेफ्ट में। It means कि ये जो कुछ भी है, राइट हो या लेफ्ट हो, ये कहाँ जाने वाली है, इस तरफ को जाने वाली है। ये तो श्योर हुआ। तो जहाँ ये इधर दिख रही है तो मिरर में ये क्या दिखेगी, तो मिरर में आपको बता दूं ये तो इधर ही रहने वाली है, क्योंकि डाउन अप वाली डाउन और डाउन वाली अप नहीं जाती है। पर जो इधर आपको राइट में दिख रही है वो कहाँ दिखेगी, यहाँ पे अब लेफ्ट में। तो जहाँ तीन बजे थे नॉर्मली, जहाँ तीन बजे हैं वहाँ में क्या देखेंगे मिरर में, नौ। और वैसे ही अगर हमें टाइम दिख रहा है नौ बजे और इसे देखें मिरर में तो क्या दिखेगा हमें, तीन बजे, उल्टा हो जाएगा। सही है। नाउ एक और एग्जांपल लेते हैं। मैं प्रॉपर इसकी मार्किंग कर देता हूँ। यहाँ बारह, ये आपका ये इधर तीन हो जाएगा, यहाँ नौ है एंड ये छः, ये चार, ये पाँच, सात और ये आठ, दस एंड ग्यारह, ये एक और ये ऐसा है। अब एक और सिचुएशन को इमेजिन करते हैं। सपोज, uh, समय हुआ है पाँच बजे, तो अगर पाँच बजे हैं तो घंटे की सुई, अ, पाँच और मिनट की सुई कहाँ होगी जी, बारह पे। बज गए पाँच।
अब इसे मिरर में देखें तो क्या होगा? तो बस आपने <laughs> करना क्या है इसके अंदर, एक बात आप अंडरस्टैंड करिएगा, जैसे ये लाइन मेरी बीचों बीच में है, इसको मैं ऐसे रख लेता हूँ या इसे छोड़ देते हैं ऐसे। ये तो जो राइट में है उसने कहाँ जाना है, लेफ्ट में जाना है। ये यहाँ से कितना डिग्री आपको राइट दिख रही है, थर्टी डिग्री। तो ये लेफ्ट में भी कितना शिफ्ट होगी, थर्टी डिग्री। जितना वो राइट में थी उतना वो लेफ्ट में आएगी। तो एक्चुअली इसने कहाँ चले जाना है फिर, सात पे। तो घंटे वाली सुई जहाँ पाँच पे थी मिरर में दिखेगी सात पे, और मिनट वाली सुई वो नहीं चेंज करेगी। मैंने पहले कहा है कि लेफ्ट राइट में चेंज होती है, पर सेंटर में जो है वो सेंटर में ही रहेंगी, है कि नहीं है। लेफ्ट क्या होती है राइट में, राइट होती है लेफ्ट में, और जो सेंटर में है वो सेंटर में ही रहने वाली है। इसलिए जो मिनट की सुई है वो बारह पे थी तो बारह पे ही रहने वाली है। अगेन I am saying, अगर मिनट की सुई सात, अ, घंटे वाली सुई सात पे होती तो टाइम वो होता सात बजे और मिरर में दिखता पाँच बजे, है ना। हाँ जी, coming, good morning. Now having said that, take next example. तो अगले एग्जाम्पल में सपोज, uh, समय हुआ है आठ बजे, तो मिरर में हमें ये समय क्या दिखेगा? Are you sure? क्योंकि आपने अंदाजा कैसे लगाया, आपने देखा कि अच्छा ऐसे ऐसे कर लिया आपने, ऐसे कर लिया, तो जितना ये लेफ्ट में उतना कहाँ जाएगी राइट में। कितना तो थर्टी थर्टी सिक्सटी, तो थर्टी थर्टी सिक्सटी, और आप इजीली देख पा रहे हैं, कोई ऐसा गिनती करने वाली बात नहीं है कि थर्टी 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 ऐसा एग्जैक्टली दिख रहा है कि दो स्टेप आ गया ये एक और एक, तो ये दो स्टेप इस तरफ हो जाएगी, है ना। तो जहाँ आठ बजे हैं वहाँ मिरर में दिखेगा चार बजे हैं। ये है मिरर इमेज, लेफ्ट से राइट और राइट से लेफ्ट हो जाना। मगर थोड़ा सा और इसको एग्जाम्पल लेके समझते हैं, फिर क्वेश्चन करेंगे हम लोग। आज हमारा लेवल टू फिनिश होगा। सो what I am saying, जैसे मान लो दो बजे हैं तो मिरर में समय क्या दिखेगा? आसान है तो, लेकिन जितना ओ, जितना ये सेंटर से इधर को है उतना कहाँ जाएगी? इस तरफ को जाएगी। मीन्स क्या बचेगा? दस। तो जहाँ दो बजे हैं घड़ी में, मिरर में देखेंगे तो बचेगा। कुछ क्लैरिटी आपको आई कि मिरर में जो चीज़ें लेफ्ट में होती हैं वो राइट में जाती हैं, और जो राइट में है वो लेफ्ट में आती हैं या जाती हैं, राइट। भाई ये बात है। अब मैं आपसे अगर थोड़ा सा आपको ऐसे करूं कि मान लो कि दस बज के दस मिनट आए, तो कुछ ऐसा अंदाज़ा लगाते हैं। दस बज के दस मिनट मीन्स मिनट की सुई कहाँ होगी? दो पे। और घंटे वाली सुई थोड़ा सा भाई इस तरफ को होने वाली है दस बज के दस मिनट पे। एक अंदाज़ा सा लगाया मैंने, क्योंकि एग्जैक्टली तो हमें भी नहीं पता कि कितना डिग्री आगे होगी। ये है दस बज के दस मिनट। तो रियल में टाइम है दस बज के दस मिनट, मगर मिरर में यही समय क्या दिखेगा? दो बज के पचास मिनट, एक बज के पचास मिनट, दो पचास, एक पचास। पहले मिनट वाली सुई पे फोकस करो। मिनट वाली सुई कहाँ पे है? दो, दो पे है, वो राइट में है ना, लेफ्ट में जाएगी, तो कहाँ दिखेगी आपको? नहीं नहीं, मिनट की सुई अभी दो पे है ना, देखो दस बजे हैं तो घंटे की सुई <coughs> कहाँ पे है? दस पे, दस से आगे है, और मिनट की सुई जो है वो दो पे है। तो मैं कह रहा हूँ कि मिनट की सुई अभी दो पे है, मिरर में देखें तो कहाँ दिखेगी? दस। ये क्लैरिटी है कि नहीं है कि जितना वो राइट को है ना उतना वो लेफ्ट को आएगी। तो पहले मिरर वाली, सॉरी, पहले मिनट वाली सुई पे क्लैरिटी लाते हैं। ये दो पे थी, कहाँ जाएगी? दस पे। ये बात तो कंफर्म हुई। मैंने कुछ बज के पचास मिनट है, अब आपने कहा एक पचास और किसी, किसी ने कह दिया कि दो पचास, पचास तो कंफर्म हो गया। अब जरा अंदाजा आप लगाएं यहां से, ये देखिए घंटे की सुई यहां से कितना है, जो भी तीस प्लस कुछ आगे है, है ना, तो ये कहां जाएगी? इस तरफ को जाएगी। एक पे तो ना होगी वो, ये तो कंफर्म है ना। थर्टी तो यहां से है ही है, थर्टी तो ये है ही है, थर्टी से कुछ आगे है ना, कुछ आगे जाएगी। अब मैं एक अलग पेन से, से दिखा देता हूं। मेरे अकॉर्डिंग मिनट की सुई यहां होगी और घंटे वाली सुई दो से थोड़ा सा पीछे होगी। इसका मतलब समय क्या हुआ है? एक बज के पचास मिनट, राइट। तो दो पचास नहीं, अगर दो पचास होते ना तो फिर घंटे वाली सुई तीन के पीछे होती। और वो कैसे आप कैलकुलेट कर रहे हैं, इतना सा है, ये तो साठ से ज़्यादा कर दे रहे हैं ना आप, ये एक स्टेप प्लस थोड़ा आगे। हाँ जी, नहीं नहीं, चलिए ठीक है, थोड़ी बहुत क्लैरिटी अगर हो जाए फिर समस्या नहीं है। एक और कर लेते हैं, फिर क्वेश्चंस पे आते हैं। ये क्वेश्चन भी वैसे वैसे ही हैं। और जैसे मान लेते हैं समय है तीन बज के पंद्रह मिनट, तीन बज के पंद्रह मिनट, तो तीन बज के पंद्रह मिनट पे मिनट की सुई कहाँ होएगी? तीन पे। स्वाभाविक है घंटे वाली सुई तीन से क्या होगी, थोड़ा सा ऐसे। तीन बज के पंद्रह मिनट, दो सुई हैं घंटे की और मिनट की। मिनट की सुई मिरर में कहाँ दिखेगी? मिनट वाली सुई जो अभी तीन पे है, मिरर में देखें तो कहाँ दिखेगी?
आठ बज के पैंतालीस
नहीं नहीं, अभी टाइम मत बोलो, कहाँ होएगी वो?
नौ पे।
नौ पे होएगी। तो ये बात कंफर्म है कि मिनट वाली सुई मिरर में हमें कहाँ दिखेगी और घंटे वाली सुई वो कहाँ दिखेगी?
आठ से थोड़े से मतलब नौ से थोड़े से
नौ से थोड़ा सा पीछे, ऐसा है। देखिए वही जितना यहाँ को है उतना ही इस तरफ को जाएगी। तो thirty thirty sixty thirty thirty sixty, तो मीन्स इतना सा आगे इतना सा आगे, तो कुछ यहाँ जैसे होगी। ट्रू कि नहीं है? सही है। It mean समय होगा एट फोर्टी फाइव, आठ बज के पैंतालीस मिनट। तो तीन पंद्रह मिरर में दिखेगा आठ बज के पैंतालीस मिनट। अब मुझे लग रहा है कि शायद आपको समझ आ चुकी हैं चीज़ें। क्वेश्चन करते फिर फंसेंगे तो फिर सॉल्व करेंगे, अदरवाइज यही क्वेश्चन तो एग्जाम में आ रहे हैं, तो क्यों इसमें समय वेस्ट किया जाए। सवाल नंबर एक, let's begin with the question number one. Question one है, it is six fifteen o'clock. Tell us the time if clock is seen in mirror. तो ऑप्शन ए, ठीक है, चेक करते हैं। ऑप्शन ए एट फिफ एट बज के दस मिनट, ऑप्शन बी सात बज के पंद्रह मिनट, ऑप्शन सी पाँच पैंतालीस, ऑप्शन डी नौ बज के पंद्रह मिनट।
छः बज के पंद्रह मिनट आए और अगर घड़ी को मिरर में देखा जाए, अगर घड़ी को मिरर में देखा जाए तो समय क्या होगा? बिल्कुल वही बात है जो हमने भी डिस्कस की है। छः पंद्रह पहले चेक करो घड़ी में और फिर देखो कि कहाँ वो शिफ्ट होएँगी घड़ी की सुइयाँ, और फिर फाइनली बताओ कि इसका आंसर क्या होगा। हाँ जी, फाइव फोर्टी फाइव, छः पंद्रह, छः पंद्रह मीन्स, मिनट की सुई तो तीन पे है और घंटे वाली सुई थोड़ा सा छः से आगे होगी, ये हुई छः पंद्रह। तो आपको मैंने कहा है कि लेफ्ट की चीज़ कहाँ जाएगी, राइट में, राइट के लेफ्ट में आएगी, तो इसे ये डॉट यहाँ लगा लेते हैं। ये वाली कहाँ चली जाएगी, नौ पे। और घंटे वाली सुई जितना लेफ्ट को है डिग्री उतना कहाँ जाएगी, तो ऐसे इधर को होएगी। अब बताइए समय क्या होगा, पौने छः मीन्स फाइव फोर्टी फाइव। तो मिरर में दिखेगा, मिरर में दिखेगा वो समय फाइव फोर्टी फाइव, सही है, ऑलराइट। अब वैसे ही लीग में सवाल है कि समय है चार बज के पैंतालीस मिनट, चार बज के पैंतालीस मिनट का समय है। ऑप्शन ए आठ बज के दस मिनट, सात बज के पंद्रह मिनट, सात बज के पंद्रह मिनट, चलो देखते हैं नौ बज के, तो आठ दस सात पंद्रह,
सात पंद्रह।
आठ पंद्रह या नौ पंद्रह, सेवन फिफ्टीन,
Yes sir.
ठीक से चेक करना फिर बताना आंसर। चार पैंतालीस मैंने मिनट की सुई तो नौ पे, तो जहाँ नौ पे है तो घूम के वो तीन पे आएगी, तो पंद्रह तो है ही है। अब क्या वो सात पंद्रह है, आठ पंद्रह है या नौ पंद्रह है? चार पैंतालीस, चार पैंतालीस है ना, चार पैंतालीस है, मिनट की सुई नौ पे होगी और घंटे वाली सुई जो है वो लगभग यहाँ जैसे होगी चार पैंतालीस पे, राइट। जब मिरर इमेज चेक करेंगे तो जो नौ पे है वो कहाँ जाएगी, इधर को, और हमें कहाँ दिखेगी वो, तीन पे ना।
Yes sir.
और घंटे वाली सुई जितना इस तरफ को उतना क्या होगी, इस तरफ जाएगी। तो तीस प्लस कुछ है, है ना। ये जो मिनट वाली घंटे वाली सुई पौने पाँच से पीछे ना थोड़ा सा, तो तीस तो है ही है और कुछ और भी है। It means ये यहाँ जैसे जाएगी, is it, is it true और नॉट? आपको फील हो रहा है ना? यहाँ देखिए, यहाँ से जितना डिग्री आगे है वहाँ से लमसम उतना ही आगे जाएगा। हमें एग्जैक्ट मेजरमेंट थोड़ा ना करनी है, हमें अंदाज़ा लगाना है फिर कि अगर ये सात से थोड़ा सा ही आगे और मिनट किसी तीन पे है तो सवा, सवा सात हुए हैं, सही कि नहीं है? तो ये नहीं कि आप पूरे बोले एंगल चेक, एंगल क्यों चेक करना है, हमें खाली समय बताना है एग्जैक्टली कहाँ जैसे है हमें नहीं मालूम है, बट ये कंफर्म है कि सात से थोड़ा सा आगे है और मिनट की सुई तीन पे है तो सवा सात ही हुए हैं। इसमें क्या मैटर करता है कि कितने डिग्री आगे है ये, तो अंदाज़ा करना है आपने इसमें सिर्फ सात बज के पंद्रह minute is the right answer. अब सवाल थोड़ा सा उल्टा है, उल्टा ऐसे है कि घड़ी को देखा मिरर में तो समय दिखा तीन बज के चालीस मिनट। तीन बज के चालीस मिनट है किसमें, मिरर का समय, मिरर में देखा है तो, तो रियल में कितना होगा ये तीन बज के चालीस मिनट जो मिरर में दिख रहे हैं वो रियल में हमें कितना, अ, रियल में समय कितना हुआ है? Come on think about it. पाँच बज के आठ बज के बीस मिनट, तीन चालीस,
Eight twenty.
Eight twenty, तीन चालीस मिरर में है तो वो रियल में क्या होगा?
Yes, come on come on come on. भाई सबसे होना चाहिए, फिर मज़ा है ना। अगर एक आध भी छूट जाता है इसमें तो फिर मज़ा नहीं है। मिरर में है तीन बज के चालीस मिनट, चालीस मिनट मीन्स आठ पे होना मिनट की सुई का, और तीन से, अ, तीन चालीस हैं तो लगभग घंटे वाली सुई जो है वो चार से पीछे होगी, है ना, इतना तो आपको अंदाज़ा है। अब हाँ जी, कमिंग मॉर्निंग। अब सवाल है ये कि मिनट की सुई जहाँ चालीस पे है, मन आठ पे है, जितना डिग्री इस तरफ को है उतना डिग्री इस तरफ को आएगी, ये तो आप जान चुके हैं। दस, सॉरी, तीस और तीस साठ, या दो है ना स्टेप से, दो स्टेप पीछे आ जाएगी। मीन्स सीधी सी बात है, मिनट की सुई जहाँ आठ पे थी कहाँ जाएगी, चार पे, ये तो कंफर्म हुआ। तो मिनट की सुई होगी किधर, तो मिनट की सुई आ जाएगी चार पे एग्जैक्टली, ये है। और घंटे वाली सुई इस तरफ को कितना आगे थी, तीस और तीस साठ प्लस कुछ और, तो यहाँ पे तीस और तीस साठ प्लस कुछ थोड़ा सा और, मीन्स यहाँ जैसे होगी तो आठ बज के बीस मिनट ये समय है, तो आठ बज के बीस मिनट है इसका समय। अगेन कोई मुश्किल नहीं है। अगेन सवाल वही है कि मिरर में देखें तो पौने तीन हुए हैं, मिरर में देखा जाए समय को तो मिरर में हुआ है पौने तीन, मीन्स, अ, दो बज के पैंतालीस मिनट। तो रियल समय क्या हुआ है, एग्जैक्ट समय क्या हुआ है, क्लॉक में समय क्या है जब मिरर में ये दिखाई दे रहा है तो
नौ बज के पंद्रह मिनट।
नौ बज के पंद्रह मिनट, दो पैंतालीस, पैंतालीस मीन्स मिनट की सुई तो हुई नौ पे, इसने शिफ्ट करना है किधर को, तीन पे, तो पंद्रह तो है ही है। अब दो बज के पैंतालीस मिनट मीन्स घंटे की सुई एग्जैक्टली कहाँ पे है, उसने फिर कहाँ जाना है, थोड़ा सा क्लैरिटी ऑफ थॉट रखिए। नौ पंद्रह, तीन पंद्रह, सॉरी तीन पंद्रह समय ना,
नौ नौ sir two forty five
टू फोर्टी फाइव है, ठीक है। अगर टू फोर्टी फाइव है तो मिनट की सुई कहाँ होने वाली है, नाइन पे, और टू फोर्टी फाइव मीन्स मिनट की सुई इधर होगी तो घंटे वाली सुई लगभग तीन से थोड़ा सा ये हुआ टू फोर्टी फाइव। अब मिरर में देखें तो मैंने पहले कह दिया आपको कि जितना जैसे नौ पे है मिनट की सुई, तो एग्जैक्टली वो कहाँ जैसी होगी? तीन पे होगी। ये यहाँ से कितना आगे है? थर्टी थर्टी कुछ और सिक्सटी प्लस है, तो मीन्स सिक्सटी प्लस ज़्यादा है काफ़ी, तो यहाँ भी ज़्यादा होगा, तो मीन्स ये कहीं यहाँ जैसे होगी, है कि नहीं है? तो नौ बज के क्या है मिनट? पंद्रह मिनट। तो समय है नौ बज के। एक बार फील आ जाएगी ना फील, उसके बाद तो मतलब करना ही नहीं आपने, ही बनाएँगे नहीं आप, अंदाजे से बता देंगे आप, जब दिमाग में चीज़ें छप जाएँगी आपकी। नौ पच्चीस है मिरर का टाइम, नौ बज के पच्चीस मिनट है मिरर का टाइम, तो एग्जैक्टली टाइम क्या हुआ होगा? अरे अरिशो, नौ पच्चीस है मिरर का टाइम, तो एग्जैक्टली टाइम क्या हुआ होगा?
Two thirty five.
Two thirty five,
Twenty five तो
two twenty, two twenty नहीं, नौ, टू थर्टी फाइव, ये टू थर्टी फाइव आया। नौ पच्चीस का समय है, तो पच्चीस है, तो मिनट की सुई कहाँ है? पाँच पे। और घंटे वाली सुई ऑब्वियस है, ऑब्वियस है कि कहाँ होगी? नौ से आगे, कहीं बीचों बीच में ऐसा कुछ बनेगा। हाँ जी, हाँ जी, ये होगा, ये होगा ना। So what after that, minute की सुई पे फोकस करते हैं, कितना आया आगे? तीस डिग्री इस तरफ को है, तो तीस इस तरफ को आएगी, ऐसा होएगा, तो पैंतीस मिनट हुए। अब यहाँ से देख लेते हैं, यहाँ से कितना ऊपर है ये, कुछ है डिग्री ऊपर, तो यहाँ से भी कुछ डिग्री क्या होगी, ऊपर को होगी। तो समय क्या हुआ, तीन बज के, सॉरी दो बज के पैंतीस मिनट, सही है। तो दो बज के पैंतीस मिनट इसका राइट आंसर है। बनेगी बात।
अब आप ये जानते हैं कि चार जब बजते हैं दोनों सुइयों के बीच में एंगल क्या होगा। अब ये करने का फ़ायदा नहीं बचा है। तो एक सवाल है हमारे सामने, क्वेश्चन है कि एक बंद पड़ी बंद पड़ी घड़ी एक दिन में कितनी बार सही समय बताएगी?
दो बार सर दो बार।
हम्म, एक मिनट, सवाल समझ आया क्या? घड़ी खराब है, बंद पड़ी है, तो, तो उसके बावजूद भी वो एक दिन में क्या सही समय बताएगी, और बताएगी तो कितनी बार? यहाँ से एक बार, एक बार, दो बार, भाई दो बार। ऐसा क्यों? क्योंकि दो बार घूमती ना घड़ी की सुइयाँ, बारह घंटे, और फिर जब घंटे वाली सुई पूरा चक्कर काट लेती है तो आधा दिन मीन्स बारह घंटे हो जाते हैं, तो अगले बारह घंटे में भी सेम चीज़ हो जाएगी। जैसे मान लो बंद घड़ी पड़ी है, सपोज, क्या घड़ी क्या है, बंद।